हेलो दोस्तों, welcome to Civil Mantraa. आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वह है Differential Wheel and Axle. जैसा कि ऑलरेडी दोस्तों मैंने इसके पहले भी डिस्कस किया है कि व्हील और एक्सल क्या होता है। आज मैं डिस्कस करूंगा कि Differential Wheel और Axle क्या होता है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो आपको नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए। तो डिस्कस करते हैं Differential Wheel और Axle के बारे में। अगर हमने देखा है व्हील और एक्सल को, तो उसी का दोस्तों एक मॉडिफाइड रूप होता है हमारा Differential Wheel and Axle. वह वीडियो आपने अगर नहीं देखा दोस्तों तो जरूर देख लें ताकि ये मैं जो बता रहा हूं Differential Wheel और Axle को जरूर समझ में आए। इसमें क्या होता है हमारा दोस्तों, एक व्हील होती है, ये हमारा क्या है, एक व्हील है। ये व्हील को मैंने मान लिया क्या है, ए है, और जो भी हमारा मैकेनिज्म है सारा ये एक शाफ्ट से कनेक्ट होता है। ये हमारी शाफ्ट है और ये बीरिंग की हेल्प से लगी हुई है ताकि जो इसका मूवमेंट हो वो इक्वली हो। ओके, और क्या है, एक हमारी एक्सल है, ये हमारी एक्सल, इसको मैंने मान लिया बी है, ये क्या है, एक्सल है, ये हमारी बी है। एक को मैंने ए मान लिया व्हील को, ये हमारा बी है। अब एक इसी सेम शाफ्ट से जुड़ा हुआ कनेक्ट, ये हमारा एक्सल सी है। इस तरह इसका Differential Wheel और Axle का अटैचमेंट होता है। यानी एक व्हील होती है, एक हमारा एक्सल होता है बी जो इस शाफ्ट का है, और एक कम डायमीटर शाफ्ट का होता है हमारा एक्सल सी। तो अगर मैं इस डायमीटर को कंसिडर करूं, ये इस डायमीटर को मैंने मान लिया ये कितना है, डी है, इसको मैंने कंसिडर कर लिया डी वन, और ये थर्ड वाला जो हमारा सी है ये हमारा है डी टू। अब मैं बात करता हूं ये अटैचमेंट कैसे होता है, कैसे वर्क करता है। जो हमारा Differential Wheel और Axle होता है, यह भी हमारा एक लिफ्टिंग है दोस्तों मैकेनिज्म है, जिसमें हम क्या करते हैं, लोड को उठाते हैं। इसमें क्या होता है, जो हमारी इफर्ट जो अप्लाइड करते हैं पी, वो व्हील पे अप्लाइड करते हैं, और जो व्हील पे ये रस्सी लगी हुई है यह ए और बात करूं सी की डायरेक्शन सेम होती है। यानी कहने का मतलब जो इसका व्हील का अटैचमेंट है वो किस तरह है, इस तरीके से, ध्यान देना कैसे, इस तरीके से। देखो ये उंड किया है, ध्यान देखना ध्यान से, ये चीज इससे अटैच है और ये फिर कैसे अटैच है, ऐसे, क्योंकि उल्टा जा रही है, देखो ऐसे ऐसे करके फिर ऐसे नीचे से ऐसे आ रही है, ठीक। और ये यानी कहने का मतलब अगर इस व्हील ए की डायरेक्शन और व्हील सी की डायरेक्शन हमारी सेम रहेगी, बट जो हमारा ए की डायरेक्शन होगी वह हमारी अपोजिट रहेगी। अगर हम इसको इफर्ट लगाएंगे ये हमारी वुंड होगी तो ये अनवुंड होगी। इस तरीके से कुछ इसका अटैचमेंट होता है। बार बता रहा हूं, हमें बार बार नोटिस करना है डायरेक्शन ऑफ वाइंडिंग की स्ट्रिंग की, जो हमारा ए है और सी है ये दोनों बिकम सेम होते हैं, बट हमारा जो बी है वह नहीं होता, क्योंकि जब हम इफर्ट यहां लगाते हैं तो ये क्या करता है, ये वुंड होगी स्ट्रिंग और ये हमने इसको खींचा, ये भी सेम डायरेक्शन से वर्क करेगी, तो हमारा जो लोड है ये ऊपर की ओर उठेगा, क्योंकि ये लोड, ये जो स्ट्रिंग है वो क्या हो जाएगी, कंटिन्यू इस पे स्ट्रिंग करेगी, वुंड करेगी। ओके, तो इस तरीके से ये दोस्तों वर्क करती है। ये चीज पॉइंट आपको ध्यान देना है, कौन सी स्ट्रिंग कैसे वर्क करती है। अगर मैं बात करूं इसके वेलोसिटी रेशियो की और मैकेनिकल एडवांटेज की, वह क्या होगा, ठीक है, क्योंकि मेरे हमारा पॉइंट यही होता है दोस्तों, इसका वेलोसिटी रेशियो क्या होगा और इसका मैकेनिकल एडवांटेज क्या होगा। मैंने इसको डी कंसिडर किया, ये हमारा व्हील का है, ये डायमीटर ऑफ एक्सल बी का और ये सी का। ये हमारा डब्ल्यू है, load to be the lifted and P is the effort applied. अगर मैं डिस्कस करूं व्हील ए की, जो हमारा कंप्लीट रिवोल्यूशन करता है, तो जो हमारा इफर्ट मूव करता है डाउनवर्ड, इसको मैं क्या करूंगा, डाउनवर्ड लगाऊंगा। जब एक रिवोल्यूशन करेगा तो ये कितना मूवमेंट करेगा, पाई डी, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो जो हमारी स्ट्रिंग होगी, जो अनवाइंड स्ट्रिंग होगी ऑन एक्सल सी के लिए, जब ये अनवाइंड होगा तो ये वाइंड होगा, ओके, तो सी बट जो वाइंड एक्सल बी है ये हमारी क्या होगी, वाइंड होगी। जब इसको खींचेंगे ये क्या होगी, अनवाइंड होगी, ये क्या हो गई, वाइंड हो गई। ओके, तो जो लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग हमारा करेगा for one revolution axle B के लिए वह कितना होगा, अगर इसकी बात करूं ये कितना मूवमेंट करेगा, पाई डी वन। ओके, फिर देखो ए के लिए ए को मैंने क्या किया, लगाया एफर्ट, ये क्या हुई, अनवाइंड हुई स्ट्रिंग सी और ये वाइंड हुआ, जो इसका मूवमेंट हुआ पूरा वह कितना हुआ, pi D one for B के लिए, वन रिवोल्यूशन के लिए, इसलिए मैंने इसको कंसिडर किया पाई डी वन। इसी तरीके जो लेंथ ऑफ स्ट्रिंग अनवाइंड होगी for one revolution on axle C के लिए, इस पॉइंट के लिए वह कितनी हो जाएगी, पाई डी टू। ओके, यहां तक मैंने सारा बता दिया कि क्या कैसे मैकेनिज्म इसका वर्क करता है और कैसे इसका मूवमेंट होता है वन रिवोल्यूशन में। ओके, अगर मैं देखूं एक चीज, जो हमारा डी वन है यहां, जो हमारा डी वन है वह ग्रेटर है डी टू से, साफ साफ दिख रहा है। ओके, तो जो लेंथ ऑफ वाइंडिंग होगी for axle on axle B is greater होगी फॉर एन एक्सल सी के, जो अनवाइंड हो रहा है सी के लिए। तो इस तरीके से अगर मैं नेट अपवर्ड मूवमेंट की बात करूं, इसके लोड के अपवर्ड मूवमेंट की बात करूं कि कितना हमारा जो लोड है वह मूव करेगा अपवर्ड की तरफ, जो हमारा डब्ल्यू वर्क कर रहा है वह कितना हो जाएगा, pi D one minus pi D two, क्योंकि हमारा डी वन ग्रेटर है डी टू से। ये क्या हो रही है, अनवाइंड हो रही है, ये वाइंड हो रही है, तो इसका जो पूरा कहने का मतलब एक मूवमेंट होगा डब्ल्यू का वह कितना होगा, pi D one minus pi D two upon two.
क्योंकि नेट मोमेंट की बात कर रहे हैं हमारा, दो स्ट्रिंग के लिए बाई टू मैंने कंसिडर कर दिया। अब मैं यहाँ क्या करता हूँ, पाई से मैंने पाई कॉमन कर लिया, D one minus D two upon two हो जाएगा। ओके, अब मैं बात करता हूं सारे चीज को डिस्कस करने के बाद कि वेलोसिटी रेशियो क्या होता है। वेलोसिटी रेशियो हमारा क्या होता है, distance, distance moved by effort. क्या होता है, distance moved by effort. Effort के द्वारा हमारा डिस्टेंस कितना मूव हुआ और हमारा जो लोड है डिस्टेंस मूव्ड बाय लोड ये कितना हुआ। तो दोस्तों distance move by effort, distance P के द्वारा कितना एफर्ट का मूव हुआ, वन रिवोल्यूशन हुआ, यानी कहने का मतलब कितना हुआ पाई इंटू डी। और distance move by load, load के द्वारा कितना हुआ मैंने बताया अभी, pi D one minus D two upon two, यानी हम लिख सकते हैं pi D one minus D two upon two. Okay, pi से पाई हमारा कैंसिल हो जाएगा, ये कितना आएगा two D upon D one minus D two. ये क्या है दोस्तों हमारा आ गया वेलोसिटी रेशियो। ओके, तो वेलोसिटी रेशियो इस, इस तरीके से हमने फाइंड कर लिया। अगर मैं इसको रेडियस के टर्म में बात करूं तो आर इक्वल टू हमारा क्या होता है, D upon two, value put करेंगे तो हमारा जो रेडियस के टर्म में आएगा वेलोसिटी रेशियो वह कितना आ जाएगा, two R R one minus R two. इस तरीके से दोस्तों हम डिस्क्राइब कर सकते हैं कि हमारा Differential Wheel and Axle का वेलोसिटी रेशियो क्या आएगा। ओके, अब हम बात करते हैं इसके मैकेनिकल एडवांटेज की। अगर यही मैं एक चीज और देखूं, फॉर एन आइडियल कंडीशन के लिए, किसके लिए, आइडियल कंडीशन के लिए जो इफिशियंसी कितनी होती है, मैं हंड्रेड परसेंट होती है। जब इफिशियंसी हमारी हंड्रेड परसेंट होगी तो हमारा वैल्यू कितना होता है, वन होता है हंड्रेड परसेंट के लिए। यानी कहने का मतलब mechanical advantage equal to velocity ratio यही हो जाएगा, क्योंकि अब जब दोनों इक्वल होंगे तो कहने का मतलब दोनों का फॉर्मूला भी क्या होगा, सेम होगा। ये तो हो गई फॉर एन आइडियल कंडीशन की जनरली। अगर मैं इसको डेरिवेट करना चाहूं उसी तरीके से तो कैसे समझ सकता हूं, देखो इसको, इसका व्यू मैं ड्रा करता हूं। एक हो गया छोटा एक्सिल के लिए, एक हो गई ये बड़ी एक्सिल के लिए यानी डी वन के लिए, ये डी टू के लिए हो गया, ये डी वन के लिए हो गया और ये हमारा डी के लिए हो गया। वेट हमारा इस तरीके से इस पूरी कंप्लीट से अटैच होगा। जब पूरा कंप्लीट अटैच होगा, इस ये सब हमारा W के लिए वर्क कर रहा है, यानी हम W और कहें टेंशन के लिए तो कितना हो जाएगा, W अपॉन टू हो जाएगा। और इस डायमीटर के लिए हर सब के लिए ये डी वन हमारा अप्लाई करेगा, ये डी वन हो जाएगा, ये डी टू हो जाएगा। अगर मैं यहाँ अप्लाई करूं मोमेंट की कंडीशन के लिए तो क्या हो सकता है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यानी पी हमारा क्या लग रहा है, पी फोर्स लग रहा है। यहां देखना दोस्तों पी इंटू कितना हो जाएगा, डी अपॉन टू, अब देखो पॉजिटिव साइन का कंसिडर किया क्योंकि जो हमारा ए वर्क कर रहा है सेम डायरेक्शन से हमारा डी वन भी वर्क कर रहा है, सॉरी डी टू के लिए। ओके, तो हम लिख सकते हैं यहाँ, क्या लिख सकते हैं, ये हमारा कितना है पाई, यानी D two upon two W के लिए, यानी डब्ल्यू अपान टू और कितना हो जाएगा डी टू, अरे sorry D upon two W. इस तरीके से अगर मैं बात करूं सेकंड कंडीशन के लिए, किसके लिए, इसके लिए force into perpendicular distance D upon two के लिए वर्क करेगा, ये भी कितना हो जाएगा डब्ल्यू अपान टू, अरे सॉरी डब्ल्यू अपान टू ही रहेगा, ये भी डब्ल्यू अपान टू हो गया, और ये कितना हो जाएगा डी, अपोजिट कंडीशन के लिए D two upon two. Okay, अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो मैं क्या लिख सकता हूं, पी और डी लिख सकता हूं उसको, टू टू मैंने कॉमन कर लिया, कैंसिल हो जाएगा, यहां से हो गया डब्ल्यू अपान टू और ये हो जाएगा माइनस करने से D two minus D one. Okay, यहां तक समझ में आ गया होगा क्योंकि हमारा डी टू है, ये हमारा क्या था, अरे सॉरी ये डी टू है, ये डी वन है, तो अगर माइनस कॉमन लूंगा यहां से, ये माइनस का अपोजिट साइन है, डी टू के लिए माइनस आएगा, इसलिए मैं इसको डायरेक्ट लिख देता हूं D one minus D two. Okay, अब पी है और ये डी है, डब्ल्यू अपॉन टू है, D one, D one minus D two है। हमें चाहिए कि mechanical advantage, mechanical advantage equal to क्या होता है, डब्ल्यू अपॉन पी। पी की वैल्यू यहां से पुट करेंगे, डब्ल्यू की डब्ल्यू डब्ल्यू कैंसिल हो जाएगा टू, फाइनली आंसर हमारा कितना हो जाएगा यहां से, ये हो जाएगा टू डी और D one minus D two. इस तरीके से हम दोस्तों इसका मैकेनिकल एडवांटेज क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। ओके, तो thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। ऐसे ही दोस्तों मैं सारे इंजीनियरिंग के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो सारे मैं डिस्कस करता हूं। आप ज्यादा से ज्यादा चैनल को जरूर शेयर करें और सब्सक्राइब करें।